Uttarakhand के Uttarkashi में 12 नवंबर की सुबह 4 बजे एक निर्माणाधीन टनल धंस गई थी, जिसमें पिछले 100 घंटे से 40 मजदूर सुरंग में फंसे हुए हैं। चारधाम प्रोजेक्ट के तहत ये टनल ब्रह्मखाल और यमुनोत्री एनएच पर सिक्यारा और डंडगांव के बीच बनाई जा रही है। फंसे हुए मजदूर बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा, Uttarakhand और हिमाचल प्रदेश के बताए जा रहे हैं। वहीं श्रमिकों को बाहर निकालने के लिए 5वें दिन भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, जिसमें एनएचआईडीसीएल और एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और नेशनल हाईवे की 200 से ज्यादा लोगों की टीम 24 घंटे से काम कर रही है। रेस्क्यू टीम ने मंगलवार को स्टील पाइप के जरिए मजदूरों को निकालने की प्रोसेस शुरू की। इसके लिए ऑगर ड्रिगल मशीन, ड्रिल मशीन और हाइड्रोलिक जैक की मदद से 35 इंच के डायमीटर के स्लिप पाइप टनल के अंदर डालने की कोशिश हुई। हालाँकि इसमें सफलता नहीं मिल पाई, जिसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन की मॉनिटरिंग कर रहे पीएमओ ने इसके बाद सेना को इसमें शामिल किया। अब सेना अपनी हैवी मशीन से ड्रिलिंग का काम करेगी। इधर सेना का मलवाहक विमान हरक्यूलिस बुधवार को मशीन लेकर चिन्यालीसौर हेलीपैड पहुँचा, जहाँ पर मशीन सिलक्यारा लाई गई, जहाँ पर 25 टनल की heavy drilling machine American organs बारे में डायरेक्टर ने बताया कि इस मशीन को असेंबल करने में 4 से 5 घंटे लगे हैं। ये मशीन प्रति घंटे 5 से 6 मीटर तक ड्रिल करती है। जानकारी के अनुसार मलबे को पूरी तरह से ड्रिल करने में 10 से 12 घंटे लग सकते हैं। इसी दौरान भूकंप के झटके Uttarkashi के क्षेत्र में भी महसूस हुए। ये वही क्षेत्र है जहां पर टनल में मजदूर फंसे हुए हैं। रिएक्टर स्केल पर इस भूकंप की तीव्रता 3.1 मापी गई है।